मदिप्रदेश के करगोन जीली की कस्रावत तहसल की ग्राम कमोदवाडा में एक महीने से पागल बंदूरों का जुन्ड ग्रामिनों को परिशान कर रहा है और घायल कर रहा है बंदरों द्वारा जानलेवा हमला किये जा रहे हैं ग्रामिनों में काफी दहशत का माहोल है ग्रामिनों द्वारा CM Helpline 181 पर भी शिकायत की गई है लेकिन अब तक Forest विभाग से कोई निराकरण नहीं हुआ है ग्रामिन डरे हुए हैं ग्रामिनों को कहना है कि शार्षनेस पर कारवाही करें देखे और क्या कुछ बोले ग्रामिन ग्रामिन अच्छा सुचना देने के बाद भी लापर वही बढ़ती जा रही है बच्चों के उपर भी हमला किया जा रही है ठीक है भी या धन्यवाद आपको नीमत जिले के सबी मत्दातों को मेरा नमशकार है देखिए लोक तंत्र का सबसे बड़ा पर्व जो है मतादीकार के माध्यम से चुनाओ करना है ये हमारा बहुत महत्पून अधीकार संबीधान द्वारा प्रदत है हम सब लोगों को लोक तंत्र की गरीमा को बनाए रखने और अपने प्रती निदी को चुनने के लिए इसका उपियोग करना चाहिए नीमच जिले में पिछले बिदान सभा इलेक्शन में आप सभी लोगों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया था और हमारे जिले का मतदान प्रतीशत 84 प्रतीशत रहा था जो की एक रिकॉर्ड था इस आउसर पर मैं आप सभी लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि आगामी 13 माई को लोकसभा का मतदान होना है आप सभी नागरिकों ने नीमच में कई छित्रों में बढ़ चड़ कर हिस्सा लेकर नीमच को प्रतमिस्थान पर लाए हैं चाहे वो अंगदान हो, नेतरदान है, रक्तदान है तो मेरा आप से आगर है कि मतदान में भी आप नीमच को नमबर एक बनाने में 13 माई को आवश्यक रूप से अपने मतदीकार का प्रियोग करें और लोकतंत्र के सबसे बड़े परव में भाग लेकर अपने अधिकार का उप्योग करें अपने प्रतिनिदी का चुनाओ करें और नीमच का नाम जो है प्रदेश में अधिक्तम मतदान प्रतीशत वाले जिलों में शामिल करने में सबी लोग इसमें मदद करें मेरा सबी सास्किय करमचारी अधिकारी और अन सबी जो चुनाओ में पार्टिसिपेट करने वले लोग हैं उनसे भी मेरा आग्रा है कि वो भी आवश्यक रूप से मतदान करें और मतदान के प्रतीशत को बढ़ाने में चुनाओ आयोग के नर्दे शानू सार इसमें भाग लेकर जरूर इसमें भाग लें धन्रबाद जय हिंद